ओम जी प्रणाम, आप सभी का स्वागत है Swasthyam Sandesh में।
ओम जी प्रणाम।
तो आज हमारे साथ हेल्थ सीकर गणेश ढाकने जी है कि जो बीड से आए हुए हैं। तो उनको बहुत सारे प्रॉब्लम्स थे, तो उनको आत्मबोध पतंजलि वेलनेस सेंटर में आने के बाद कैसे लगा है और उनको कैसे कैसे ट्रीटमेंट्स हुई है और उनके प्रॉब्लम्स में कितनी परसेंट रिजल्ट उनको आया है या कितने परसेंट उनको अच्छा लगा है, ये भी पूरी जानकारी आज सर से हम लेंगे। और उनको बैक पेन के प्रॉब्लम्स थे, तो उनका बैक पेन भी कैसा है वो भी इस वीडियो में हम गणेश सर के साथ अभी जानेंगे। तो स्वागत है सर आपका।
नमस्ते।
दर्शकों को आपको आपके प्रॉब्लम्स कैसे थे या कितने साल से प्रॉब्लम्स थे आपको, और आपके प्रॉब्लम्स आत्मबोध पतंजलि में आने के बाद कैसे ठीक हुए या कैसे लाइन ऑफ ट्रीटमेंट्स दी जाती है, तो दर्शकों को आप ये बता सकते हो।
मेरा नाम गणेश ढाकने है। मैं बीड जी महाराष्ट्र के बीड जिले के गेवराई से हूँ। मैं सत्रह साल मार्केटिंग किया हूँ, तो मेरा बैक बाइक पे बहुत ट्रैवलिंग हो गया था। तो मैं बाइक पे बहुत दिन घूमने की वजह से मुझे बैक पेन, नेक पेन बहुत शुरू हो गया था पिछले पाँच साल से। तो मैं करीब करीब एक सात आठ महीने पहले मैं पतंजलि हरिद्वार को जाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वहाँ उतना दूर जाना और आ, और उतने दिन की आ, काम छोड़ के छुट्टियाँ वगैरह लेना ये मुझे संभव नहीं था। तो मैंने गूगल पे सर्च किया तो मुझे पता चला कि पुणे में, अपने पुणे में, महाराष्ट्र के अपने पुणे में खड़कवासला के पास जो डोंजे गांव में पतंजलि आत्मबोध का इनका सेंटर है, कि जो पतंजलि का ही सेंटर है, कि जो हरिद्वार से ही चलाया जाता है और वहाँ का पूरा जो सिस्टम है, हरिद्वार में जो आपको ट्रीटमेंट मिलता है वही ट्रीटमेंट यही मिलता है, ऐसा मुझे पता चला और मैं वहाँ का बुकिंग करके यहाँ पे चला आया। तो मुझे पहले दिन मैं यहाँ पे आया तो मैंने मुझे मेरा पूरा चेकिंग वगैरह सब हो गया। डॉक्टर, दो डॉक्टर से कंसल्टेंट हो गया, एक नेचुरोपैथी के डॉक्टर और एक आयुर्वेदिक के डॉक्टर थे। उनके दोनों की तरफ से मेरा पूरा डिटेल में डिस्कशन हो गया। उन्होंने पूरा मेरा डीपली बॉडी, मेरा लाइफस्टाइल वगैरह सब चीज़ों का, खान पान का सब डीपली स्टडी किया और वो स्टडी करने के बाद उन्होंने मुझे ट्रीटमेंट पूरा पेपर पे सब लिख के दिया कि जिसमें आहार थेरेपी मेन है और पंचकर्म है और नेचुरोपैथी के कुछ ट्रीटमेंट्स हैं। तो वो सब ट्रीटमेंट मैं हर रोज़ लेता रहा। सुबह चार बजे से यहाँ पे शेड्यूल शुरू हो जाता है। चार बजे योगा होता है और योगा के बाद आपको योगा ख़त्म होने के बाद आपको छोड़ दिया जाता है और आप नहा के और आपको ब्रेकफास्ट करने को आठ या नौ बजे ही आना पड़ता है। वही टाइम पे शेड्यूल सब चलता है। उसके बाद आपको और पंचकर्म और नेचुरोपैथी के ट्रीटमेंट चलते हैं। यहाँ पे नेचुरोपैथी और पंचकर्म करने वाले जो ट्रीटिंग स्टाफ है, डॉक्टर्स है, वो इतने बहुत अच्छे हैं और बहुत बढ़िया है कि बहुत अच्छी तरह से आपको सब ट्रीटमेंट देते हैं और अच्छे से सब चीज़ें समझाते हैं।
और बहुत बढ़िया मेरे को एक्सपीरियंस रहा यहाँ पे पतंजलि में चार दिन का। और मेरा जो वेट भी बढ़ा हुआ था तो जो 83 केजी से 80 केजी पे आ गया है, तो करीब करीब मेरा तीन केजी वेट कम हो गया है। और यहाँ पे जो है इन्वायरमेंट जो है वो बहुत अच्छा है। यहाँ पे जो है ये डोंजे गांव का इन्वायरमेंट, जो पूना के पास डोंजे गांव में है, कि जो पूरे सिटी से अपने ये शोर शराबे से बहुत दूर, साइलेंट, इसमें पूरे पहाड़ियों के बीच में ये लोकेशन है और बहुत अच्छा लोकेशन है।
हम्म।
आपको सिंहगढ़ फोर्ट के नीचे ये लोकेशन है, तो ये बहुत अच्छा लोकेशन है और बहुत अच्छा ट्रीटमेंट यहाँ पे मिलता है।
सिंहगढ़ फोर्ट के नीचे।
और और किसी को अगर लगता है कि लाइफस्टाइल की वजह से ये जो फॉल्टी लाइफस्टाइल हम अगर अभी काम जो कर रहे हैं, खाते हैं और वर्क करते हैं, वो स्टाइल से हमारा बॉडी सिस्टम बिगड़ जाता है, तो वो बॉडी सिस्टम सुधारने के लिए, डिटॉक्स करने के लिए आप यहाँ पे पतंजलि में आ सकते हैं। यही मेरे आपको सबको कहना है। और मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट लगा और मैं सभी स्टाफ का, सभी लोगों का, पतंजलि का मैं धन्यवाद देना चाहूँगा।
तो बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने आपका कीमती समय आज हमारे साथ आपने स्पेंड किया। तो मैं लोगों को यही कहना चाहूँगा कि अगर रोग है आपको तो उसको दूर करो। कोई भी पैथी आपके रोग ठीक नहीं करते। तो अगर रोगों से मुक्त रहना है या रोगों को मुक्त करना है तो आयुर्वेदा का सहारा लेना बहुत ज़रूरी है। हम पढ़े लिखे लोग हो गए, लेकिन पह-, पहले ज़माने में अगर हमारे दादा दादी, नाना नानी या हमारे माता पिता, तो वो बहुत ज्ञानी लोग थे। यानी अगर किसी व्यक्ति को सर्दी हो जाती थी तो हम घर पे काढ़े बनाते थे और उस सर्दी को हम दूर करते थे। लेकिन अभी हमने ज़्यादा पढ़ाई की, इसलिए हम सीधा मेडिकल में चले जाते हैं और हम ड्रग्स लेना चालू करते हैं। तो ये जो भी प्रॉब्लम्स है इसे हमें खुद हमारे शरीर से निकालना है। सही जानकारी लोगों तक पहुंचना, यही मेरा मोटिव है। और अगर आपको कोई भी हेल्थ रिलेटेड इशू है तो आप कमेंट्स में ये आप मेरे से पूछ सकते हो कि रोग कैसे ठीक करना है या इस रोगों में क्या करना है, तो मैं आपको सही जानकारी दे दूंगा। जैसे रोगों का भी अभ्यास होता है, अगर जो रोग है उस रोगों में इंसान को अगर समझ में आ गया कि किस रोगों में किस प्रकार का पानी पीना है, किस प्रकार का भोजन करना है, किस प्रकार का जूस पीना है, किस प्रकार का आयुर्वेदिक पानी पीना है, या किस प्रकार का योगा करना है, किस प्रकार का मेडिटेशन करना है, किस प्रकार का यज्ञ चिकित्सा करना है, तो हंड्रेड परसेंट रोग ये बहुत जल्दी से जल्दी ठीक हो जाता है। तो Atmabodh patanjali wellness centre में यहाँ पे बहुत सारे ट्रीटमेंट्स एक साथ दिए जाते हैं, पूरे इंटीग्रेटेड ट्रीटमेंट्स यहाँ पे फैसिलिटी है। तो रोग है तो भी आप आ सकते हो, अगर रोग नहीं है तो भी आप आ सकते हो। रोगों को ठीक करना और अपना शरीर निरोगी और स्वस्थ रखना ये बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे बड़ी संपत्ति हमारा शरीर है। तो हिंदी में एक कहावत है, अगर सिर सलामत तो पगड़ी हज़ार। तो पहले हमारा शरीर साफ करो, रोगों को दूर करो और अपना सुखी जीवन अपने फैमिली के साथ अच्छे से आप बिताओ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना, अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करना। कुछ हेल्थ रिलेटेड आपको प्रॉब्लम्स है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। ओम जी प्रणाम।